नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। एक और नया दिन, एक और नई बाइक। बाइक भी नहीं बल्कि आज लेके आए हैं आपके लिए एक scooter और आज हमारे साथ खड़ी है Hero Maestro Edge 125। दोस्तों ये इसका टॉप वेरिएंट है जो with disc brake with connected features आपको देखने को मिलता है। और आज के इस वीडियो में आपको इसका देंगे एक डिटेल्ड वॉक अराउंड, बताएंगे इसमें क्या-क्या चीज़ें अवेलेबल हैं, क्या-क्या अपग्रेड कर दिया गया है, कैसी design लैंग्वेज है। और दोस्तों आज हम जो कलर दिखा रहे हैं ये इसके टॉप वेरिएंट में दो स्पेशल कलर्स आते हैं जो कि एक डुअल टोन फॉर्मेशन के साथ आते हैं। प्रिज्मेटिक कलर्स हीरो इन्हें बोलता है और आज हम जो आपको दिखा रहे हैं वो है प्रिज्मेटिक पर्पल। दूसरा कलर आता है प्रिज्मेटिक येलो। तो दोस्तों ये तो कुछ बात हो गई कलर्स के बारे में। अब बात करते हैं इसकी डायमेंशंस के बारे में। तो दोस्तों इसकी लेंथ, विड्थ और हाइट आपको स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगी। और एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि है ग्राउंड क्लियरेंस, ये मैं आपको बता देता हूँ। ग्राउंड क्लियरेंस इसकी आती है 155 mm की, जो कि एम्पल है। काफ़ी जगह मैंने इसको चलाया और आप राइड रिव्यू इसका देखेंगे तो आपको और डिटेल में इंफॉर्मेशन मिलेगी। उसके अलावा हमने इसका एक नाइट राइड रिव्यू भी दिया है, आप उसमें भी काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो बेसिकली इसके अंदर आपको ग्राउंड क्लियरेंस एम्पल देखने को मिलती है और बाकी की डायमेंशंस की जो बात कर रहा हूँ वो बाकी स्कूटियों से एट पार है। उसके अलावा अगर बात करते हैं तो अब आ जाते हैं इसके इंजन की तरफ। तो दोस्तों ये Maestro Edge 125 है, तो 125 डिनोट करता है कि इसके अंदर प्रोवाइड किया जाता है आपको 125 सीसी का एक पेट्रोल इंजन। अच्छा दोस्तों, features इसके अंदर भी काफ़ी सारे हैं। हमने features के लिए एक स्पेसिफिक अलग वीडियो बना के रखा हुआ है, तो अगर आप स्पेसिफिकली जानना चाहते हैं कि Maestro Edge के अंदर क्या-क्या टेक हीरो ने लोड करा है तो आप उस वीडियो को जाके विजिट कर सकते हैं। सभी वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में देखने को मिल जाएंगे। इंजन की बात कर रहे थे तो इंजन का पावर आउटपुट वगैरह आपको बता देता हूँ। 125 सीसी का पेट्रोल इंजन है जो आपको प्रोवाइड कराता है 9 bhp की पावर और 10.4 Nm का टॉर्क। दोस्तों एक scooter के लिए ये काफ़ी अच्छी पावर स्पेसिफिकेशंस है और अगर कॉम्पिटिटर्स से नोट करें तो पावर आउटपुट में इसके कोई कमी नहीं है। उसके अलावा अगर बात करी जाए तो दोस्तों अब आपको धीरे-धीरे करके लेके आते हैं इसकी लुक्स की तरफ, क्योंकि हमने हर चीज़ के लिए एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है। तो आप चाहे जो इन्फॉर्मेशन आप लेना चाहते हैं Maestro Edge के ऊपर मैं पूरी एक प्लेलिस्ट तैयार करी हुई है, आप उस प्लेलिस्ट पे विजिट करके अपने मन मुताबिक इन्फॉर्मेशन सारी ले सकते हैं। चलिए दोस्तों अब आपसे मिलते हैं एक वॉक अराउंड की तरफ और वहाँ आपको दिखाते हैं कि एक्चुअल में इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें लोड कर दी गई हैं।
तो चलिए दोस्तों, अब आपको दिखाते हैं इसका एक एक एस्पेक्ट। शुरू करते हैं सभी चीज़ों को फ्रंट लुक से। और सबसे पहले नोट करने वाली चीज़ है इसके ये प्रिज्मेटिक कलर्स। तो दोस्तों, मुझे पर्सनली ये डुअल टोन कलर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। और यहाँ पे अगर आप नोट करेंगे तो कहीं पे शेड आपको पर्पलिश देखने को मिलेगा और कहीं पे एक ग्रीन टिंट यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ओवरऑल ये चीज़ काफ़ी सुंदर लगती है जब आप रियल लाइफ में, डेली लाइफ में इस चीज़ को देखते हैं। उसके अलावा अब शुरू करते हैं इसके फ्रंट से और आपको दिखाते हैं एक एक एस्पेक्ट। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एक पियानो ब्लैक टच, एक वाइज़र टाइप की फिनिश देने की कोशिश करिए, हालांकि ये वाइज़र नहीं है, इसके अंदर इंटीग्रेट किया गया है आपका स्पीडोमीटर। नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा क्रोम के साथ हीरो का लोगो। बाकी दोस्तों इसके नीचे देखेंगे तो यहाँ पे मैट फिनिश का यूज़ कर दिया गया और यहाँ पे देखेंगे तो आप टेक्सचर का फील ले पाएंगे। और नीचे आ जाते हैं तो दोस्तों काफ़ी स्लीक हेडलैम्प्स बनाए गए हैं इसके अंदर और पहली बार स्कूटी में मैं देख रहा हूँ कि डुअल प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स यहाँ पे दिए गए हैं। दोस्तों प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स अभी तक सिर्फ गाड़ियों में दिए जाते थे और अब स्कूटी के अंदर भी ये चीज़ प्रोवाइड कर दी गई है। उसके अलावा दोस्तों हाई बीम के लिए दो अलग लैम्प्स दे दिए गए हैं, जो कि अगेन एक काफ़ी अच्छी बात है। ये बी एस सिक्स scooter है तो लाइट्स आपकी ऑल टाइम ऑन रहती हैं। यहाँ पे और नीचे की तरफ चलेंगे तो यहाँ आपकी नंबर प्लेट के लिए जगह दे दी गई है। उसके नीचे यहाँ पे आपको एक पैटर्न फॉलो होता दिखेगा जो कि एक ट्रायंगल टाइप में दिया गया है। उसके नीचे आ जाते हैं तो आपके ग्राफिक्स आते हैं और एज की बैजिंग यहाँ पे आ जाती है। दोस्तों यहाँ पे एक एयर कर्टन दिए गए हैं जो कहीं ना कहीं कूलिंग में ज़रूर इसकी हेल्प करते होंगे और कहीं ना कहीं प्रैक्टिकलिटी बढ़ाने के लिए ऐसे कूलिंग वेंट्स काफ़ी ज़्यादा नेसेसरी हो जाते हैं। और चलते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे तो इंडिकेटर्स की प्लेसमेंट और इसके डिज़ाइंस काफ़ी एजी रखे गए हैं। इंडिकेटर्स भी अगर आप देखेंगे तो एक एजी design फॉर्म यहाँ पे कर रहे हैं जो कि देखने में और ओवरऑल इल्यूमिनेशन में काफ़ी अच्छे लगते हैं। नीचे आ जाते हैं अपने तो यहाँ पे आप देखेंगे मडगार्ड जो कि अगेन यहाँ पे ब्लैक शेड में आ रहा है और यहाँ पे आपका कलर शेड में आ रहा है। अब आ जाते हैं नीचे टायर की तरफ तो यहाँ आप देखेंगे एक आपको अलॉय व्हील प्रोवाइड कराया गया है बारह इंच का, जिसका साइज़ है नब्बे नब्बे बारह। सीएट टायर्स के साथ ये Maestro Edge आ रही है और ये आपको दिखा रहा हूँ मैं डिस्क ब्रेक वेरिएंट जो कि कनेक्टेड features के साथ आता है। और यहाँ पे आपको एक रिफ्लेक्टर देखने को मिलेगा, आईबीएस का सिस्टम जो कि होता है इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम। इसकी बात हमने डिटेल में करी है अपने features के वीडियो में, जिसमें सिर्फ आपको एक्सप्लेनेशन दी है कि Maestro Edge 125 के अंदर क्या-क्या features आपको देखने को मिलते हैं। अब आ जाते हैं साइड पैनल की तरफ तो यहाँ पे आपको एफआई की बैजिंग कर दी गई है क्योंकि ये 125 सीसी का जो इंजन है वो फ्यूल इंजेक्टेड फॉर्मेट के अंदर आ रहा है और अब कार्बोरेटर वाला कॉन्सेप्ट ख़त्म हो चुका है। दोस्तों अब आपको लेके आ जाते हैं साइड पैनल की तरफ। तो उससे पहले आप यहाँ नोट करेंगे तो फ्लोर बोर्ड का एरिया काफ़ी वाइड रखा गया है। माफ़ी चाहूँगा थोड़ा सा गंदा हो रहा है इस टाइम, बट एंगुलर design pattern के साथ ये आ रहा है और जब आप यहाँ अपना फुट रेस्ट करते हैं तो यहाँ पे भी आपका एक रेस्ट बन जाता है, जो कि और ज़्यादा कंफर्ट पिलियन के लिए बना देता है। उसके अलावा दोस्तों बात करी जाए तो यहाँ आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छे ग्राफिक्स का यूज़ किया गया, जो कि अगेन अलग अलग कलर पैटर्न फॉलो कर रहे हैं और हर एक पैटर्न अलग चीज़ डिनोट करता है। जैसे यहाँ लिखा गया है 125 जो डिनोट करता है इसकी इंजन कैपेसिटी, यहाँ लिखा गया है एज और यहाँ पे मेटल से बैजिंग कर दी गई है Maestro की। तो ये कुछ चीज़ें हैं। बाकी दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे तो एक ग्रैब रेल आ जाती है जो कि काफ़ी ज़्यादा स्टर्डी है और पर्ल फिनिश में यहाँ पे पेंट किया गया है। अगर आप देखेंगे धूप में कितना जस्टिस हो पा रहा है तो यहाँ पे आपको पर्ल्स दिखाई देंगे जो कि जनरली गाड़ियों के पेंट में दिखाई देता है, ना कि टू व्हीलर्स के। अब आ जाते हैं इसके रेयर की तरफ और रेयर में खुद भी देखते हैं, आपको भी दिखाते हैं क्या-क्या चीज़ें प्रोवाइड कराई गई हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देखेंगे तो ग्रैब रेल के जस्ट नीचे आपको फ्यूल फिलर कैप के ऊपर हीरो की एक बैजिंग देखने को मिलती है। टेल लाइट्स को डिवाइड करता है यहाँ पे पियानो ब्लैक का एक पार्ट और यहाँ पे दी गई है वी शेप में, वी शेप में आपको टेल लैम्प्स की फॉर्मेशन देखने को मिलती है। इनके साइड्स के अंदर यहाँ पे लगाए गए हैं इंडिकेटर्स। अब आ जाते हैं नीचे की तरफ, तो यहाँ आप देखेंगे तो यहाँ नंबर प्लेट के लिए जगह एक रिफ्लेक्टर और मड फ्लैप दे दिया गया है। इस साइड दिखाते हैं आपको तो यहाँ पे साइलेंसर की प्लेसमेंट है जिसका एग्जॉस्ट नोट अभी सुनाते हैं आपको। कुछ ऐसी लुक आती है रेयर से एग्जॉस्ट की। अब आ जाते हैं आपको सीट की तरफ लेके, क्योंकि सीट कंफर्ट काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ आप देखेंगे दो तरह के पैटर्न का यूसेज यहाँ पे किया गया है। यहाँ पे कुछ कार्बन फाइबर टाइप में फिनिश है और आप देखेंगे तो कुछ ऐसा कंफर्ट है सीट में। हालांकि राइडर के लिए एक अलग फैब्रिक का यूज़ किया गया है और ये जो सीट सेटअप आप देख रहे हैं प्रॉपर डिवीजन करी गई है आपके राइडर और पैसेंजर के लिए। अब आ जाते हैं आगे की तरफ और आपको दिखाते हैं क्या-क्या features, कैसी बटन क्वालिटी, कैसी पेंट क्वालिटी यहाँ पे प्रोवाइडेड है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके स्पीडोमीटर सेटअप की। तो यहाँ पे आपको फुल्ली डिजिटल स्पीडोमीटर देखने को मिलता है, जिसमें लेफ्ट साइड में इंटीग्रेशन करी गई है आपकी फ्यूल मीटर की। उसके जस्ट नीचे आपको देखने को मिलता है टाइम। यहाँ पे आप देखेंगे तो सर्विस रिमाइंडर के लिए एक ब्लिंकर यहाँ पे ऑन हो गया है। इसके जस्ट नीचे आप देखेंगे तो जहाँ पे इंजन लाइट आपको दिख रही है, यहाँ पे सभी तरह की लाइट्स की प्लेसमेंट कर दी गई है, वार्निंग लाइट्स जिन्हें बोलते हैं। यहाँ पे आपका डिजिटल स्पीडोमीटर दिया गया है। इस साइड देखेंगे तो इंस्टेंटेनियस फ्यूल इकोनॉमी, उसके अलावा यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है, ये आप देख सकते हैं ट्रिप वन, ट्रिप टू और Bluetooth connectivity features, जिसकी बात हमने अगेन अपने फीचर्स के वीडियो में डिटेल में डिस्कशन करी है और आपको बताया इसका एक एक फीचर जो इसके Bluetooth के साथ प्रोवाइड किया जाता है।
बाकी दोस्तों उसके अलावा यहाँ पे आपको स्पीडोमीटर के जस्ट नीचे ओडोमीटर देखने को मिलेगा। ये दो बटन है, एम फॉर मोड और एस फॉर सेटिंग। इसके नीचे आप देखेंगे तो हीरो की बैजिंग कर दी गई है और ये पूरा पैनल पियानो ब्लैक से सराउंड किया गया है। यहाँ पे आप देखेंगे तो अगेन प्रिज्मेटिक पर्पल कलर में आपको एक हिंट देखने को मिलेगा। उसके नीचे चलते हैं तो दोस्तों की दिखा देता हूँ आपको। कुछ इस तरह की डुअल कीज़ देखने को मिलेंगी जिसमें हीरो की बैजिंग कर दी गई है और ये कुछ ग्रेश फिनिश में आपको देखने को मिलती हैं। की का आप यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। कुछ इस तरह से इजीली आपकी की इंसर्ट हो जाती है। यहाँ पे फीचर्स की बात करें तो आप ऐसे करेंगे तो आपकी सीट ओपन हो जाएगी और यहीं से फीचर्स दिए गए हैं आपका फ्यूल ओपन करने के लिए। उसके अलावा बात करी जाए तो यहाँ आप देख सकते हैं इग्निशन, लॉक, सीट ओपन और फ्यूल ओपन की सभी चीज़ों की इन्फॉर्मेशन यहाँ प्रोवाइड करा दी गई है। अब आ जाते हैं अपने स्विचेस की तरफ। तो दोस्तों आई थ्री एस का टेक इसके अंदर भी आता है, आप इसे ऑन या ऑफ अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कर सकते हैं। स्विचेस की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और यहाँ पे यूज़ किया गया है एक टेक्सचर्ड प्लास्टिक। नीचे की तरफ आ जाए तो पावर ऑन करने के लिए आपको ये स्विच प्रोवाइड करा दिया गया है। एक्सीलरेटर और ग्रिप कुछ इस तरह की दी गई है और ग्रिप के अंदर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे और यहाँ पे डॉटेड लाइंस दी गई हैं जिससे आपकी ग्रिप और ज़्यादा बेटर हो जाती है वाइल एक्सेलरेटिंग। वहीं चलते हैं अपने ब्रेकिंग की तरफ। तो ब्रेक लीवर काफ़ी अच्छा है और मेटल में फिनिश किया गया है। बाकी ओवरऑल पेंट क्वालिटी वगैरह सभी चीज़ें अच्छी रखी गई हैं। मिरर की तरफ आ जाते हैं तो यहाँ तो आप देख सकते हैं मिरर्स काफ़ी स्टर्डी हैं और अच्छी क्वालिटी के यहाँ पे रबर कवर्स भी दिए गए हैं जिससे आपकी नीटनेस को बढ़ाता है।
बात करी
अब चलते हैं अपने लेफ़्ट साइड के कंट्रोल्स की तरफ और यहाँ भी आपको दिखाते हैं क्या-क्या चीज़ें प्रोवाइड कर दी गई हैं। तो यहाँ आपका स्विच दिया गया लो बीम, हाई बीम। आप अगर ऐसे कर देते हैं तो ये हाई बीम पे चला जाता है, प्लस डिपर यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया गया है। पास का स्विच आप देख सकते हैं। इंडिकेटर्स के लिए इसमें थोड़ा डिफरेंट टाइप का बटन दिया गया है। आप लेफ़्ट करेंगे उसके बाद ये ऊपर देखेंगे तो ये बटन प्रेस करके इंडिकेटर ऑफ हो जाता है। कुछ इस टाइप का हॉर्न इसके अंदर देखने को मिलता है। ग्रिप पैटर्न दोस्तों सेम फॉलो किया गया है दोनों ही साइड पे और सिमिलैरिटी को मेंटेन किया गया। Brake lever exactly same quality का है जैसा आगे की डिस्क के लिए दिया गया था। अब दोस्तों आपको लेके चलते हैं नीचे फ्लोर बोर्ड की तरफ और यहाँ दिखाते हैं क्या-क्या चीज़ें प्रोवाइडेड हैं। तो सबसे पहले आपको एक यूटिलिटी के लिए यहाँ पे हुक दे दिया गया है। उसके नीचे आ जाए तो यहाँ पे आपको टायर इन्फॉर्मेशन दी गई है जो कि एक्चुअली काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी रहती है। नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको प्लास्टिक बोर्ड दिया गया है। उसके अलावा यहाँ पे भी एक हुक की प्लेसमेंट कर दी गई है जो कि काफ़ी अच्छा रहता।
ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे भी यूटिलिटी के हिसाब से ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। इसके बाद आपको दिखा देते हैं कि आप अपने बूट का एक्सेस किस तरह से ले सकते हैं। तो ये आप देखेंगे लेफ़्ट साइड में जैसे ही आप टिल्ट करेंगे तो आपका बूट ओपन हो जाता है। अब बात कर लेते हैं बूट की। तो यहाँ पे आप देखेंगे सीट कवर को नीटली इंटीग्रेट यहाँ पे कर दिया गया है। उसके अलावा यहाँ पे रबर का यूसेज किया गया है जिससे आपकी सीट स्टेबल रहे और साउंड कम से कम आए। प्लास्टिक का यूसेज है यहाँ पे। नीचे आ जाते हैं सीट के अंदर, तो यहाँ पे आप इजीली अपना एक फुल फेस हेलमेट इंटीग्रेट कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे स्लॉटिंग कर दी गई है जिससे आप इजीली अपना कोई सामान रख सकते हैं। जैसे इस टाइम मैंने यहाँ पे की रखी हुई है, कोई कार्ड वगैरह आप यहाँ पे रख सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे एक यूएसबी का सॉकेट दे दिया गया है और यहाँ पे आप देखेंगे तो एक लाइट दे दी गई है जो कि नाइट टाइम में काफ़ी हेल्प करने वाली है। और अगर बात करी जाए तो ये एरिया पूरी तरह से कवर्ड रखा गया है और कोई भी चीज़ एक्सपोज नहीं है, तो इसमें कॉस्ट कटिंग किसी भी तरह की नहीं करी गई है। अब बूट को बंद कर देते हैं और आपको दिखाते हैं आपका फ्यूल फिलर कैप कैसे ओपन होता है। तो यहाँ पे आइएगा, की को थोड़ा सा अंदर इंसर्ट करेंगे और उसके बाद आपका फ्यूल फिलर कैप यहाँ से ओपन हो जाता है। दोस्तों ओपन करके तो क्या ही दिखाएंगे आपको इस चीज़ को, बट कैपेसिटी बता देता हूँ। तो इसके अंदर पाँच लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको देखने को मिलती है। तो दोस्तों यहाँ पे ग्राफिक्स के जस्ट नीचे आपको दिया गया है साइलेंसर, जिसकी कवरिंग कर दी गई है और पूरा मैट ब्लैक में यहाँ पे फिनिशिंग करी गई है। काफ़ी अच्छा लगता है ये देखने के अंदर। और इसका एग्जॉस्ट नोट भी आपको सुना देते हैं। तो दोस्तों माइक में पता नहीं चीज़ें कैसी आ रही होंगी, बट एग्जॉस्ट नोट कोई बहुत ज़्यादा नहीं है और रिफाइनमेंट का एहसास आपको इसको एक बार चलाने में ही हो जाएगा। उसके अलावा बात करते हैं तो रेयर में आप टायर देखेंगे तो यहाँ पे टायर सेक्शन दिया है नब्बे सौ दस का, जो कि एक दो इंच कम है आगे से। हालांकि यहाँ पे भी एक अलॉय व्हील की प्लेसमेंट कर दी गई है और ओवरऑल काफ़ी अच्छा लगता है आगे और पीछे का टायर देखने में। हालांकि अगर पीछे भी एक आपको बारह इंच का टायर दे दिया जाता तो थोड़ी क्वालिटी बेटर हो सकती थी। तो दोस्तों ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी Maestro Edge 125 के बारे में। दोस्तों ये टॉप वेरिएंट है तो कुछ इन्फॉर्मेशन आपको और प्रोवाइड करा देता हूँ। सस्पेंशन की बात करेंगे तो स्प्रिंग लोडेड टेलीस्कोपिक सस्पेंशन आगे दिए गए हैं इसमें और पीछे दिए गए हैं स्प्रिंग हाइड्रोलिक डैम्पर्स। उसके अलावा बात करें ब्रेक्स की तो इसमें जो ड्रम ब्रेक वेरिएंट आता है उसमें आगे और पीछे 130 mm के ड्रम ब्रेक्स दिए जाते हैं, जबकि ये जो डिस्क ब्रेक वेरिएंट मैं आपको दिखा रहा हूँ इसके अंदर आगे दिए गए हैं 190 mm के डिस्क और पीछे दिए गए हैं 130 mm के ड्रम।
अच्छा दोस्तों, डिस्क और ड्रम ब्रेक वेरिएंट में आपको एक और डिफरेंस देखने को मिलेगा जो कि है वेट में। तो ड्रम ब्रेक वेरिएंट आपका एक किलो हल्का है जो कि है 111 किलो का, और वहीं डिस्क ब्रेक वेरिएंट आपका 112 किलो का हो जाता है। पे लोड कैपेसिटी की बात करें तो 130 केजी की पे लोड कैपेसिटी के साथ ये आता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ। तब तक चैनल को Subscribe करके रखें, बेल आइकन दबा के रखें और लाइक ज़रूर दबा दें। चलिए धन्यवाद दोस्तों। जब भी आप टू व्हीलर चलाएं हेलमेट पहन के चलाएं, जब भी आप फोर व्हीलर चलाएं तो सीट बेल्ट लगा के चलाएं। धन्यवाद दोस्तों।